किचेन से रिलेटेट कुछ बढ़िया सा टिप और ट्रिक्स लेके आई हूँ जो आपका डे टुडे लाइब में बहुत ही कामाने वाला है हेलो एवरिवान एन वैलकम बैक टू माई चैनल कैसे हो आप सब लोग आप सब बहुत ही अच्छे होंगे तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं तो मेरा आज का जो पहला टिप है वो है जली हुई बर्तन को लेके तो फ्रींस कभी कबर होता है ना कि हमारा धिान भटक जाता है और जिस वज़े से जो भी चीजे उसमें हम बॉयल करने के लिए रखते हैं वो जल जाता है साथी साथ बर्तन भी जल जाता है तो देखिए सिमिलर्ली मेरा भी आज ऐसा ही हुआ है मैं इस पे न दूद बॉयल करने के लिए रखी थी बाई मिस्टे की जल गया है जाती सत बर्तन भी जल गया है और ये दाख बहुत ही जिद्धी होता है आसानी से इसको हम क्लीन नहीं कर पाता है इसको क्लीन करने के लिए दो तीन दिन लग जाता है और बहुत ही गिसना और बहुत यह असान तरीके से पांच मिनिट में यह क्लीन हो जाएगा तो इसके लिए आपको क्या करना है पानी लेके उसको ना गैस में चड़ा देना है करम करने के लिए और थोड़ा सा नीबू मना आधा नीबू मैंने उसमें निचोर दिया है और साथी साथ नीबू कर च कि अपने अपने यह काल आप खाफ मैंने जनक के लिए जीट एे और ज़ी घाल पानीनल के दया है उसमेंकि मिलप्र कमाने जांप भी घुड़ा है और भी डा इसे थोड़ा जुव खख़एग षंज चानक कर चूह तो जहकी क्ले बिम केश sounds omus foreign कितने भी बची कुची जली हुई हिस्सा है, वो भी आसानी से clean हुआ जाये। तो मैंने पानी को आदा घंट के लिए छोड़ दिया था, अभी हम देखेंगे कि बर्तन का हालत कैसा है, कितना हद तक ये क्लीन हुआ है, और कितना बाकी है, तो पानी को मैंने दूसरा बर्तन में टांसफर कर दिया है, तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से बर्त डालके इसको इस तरीके से थोड़ा सर रब करके क्लीन कर लीजिए, जब बर्तन बहुत ही बुरी तरीके से जल जाता है, तो जली हुई जो हिस्सा है, जलने का दाग है, उसको तो हम क्लीन कर लेते हैं, लेकिन बर्तन में से जलने का एक स्मेल आता है, बहुत ही बैड स्मेल कि आपको result कैसा मिला अक्सर जब हम market से केला लेके आते हैं तो केला एक ही दो दिन में सरने लगता है केला एक ऐसा fruit है जो बहुत जल्दी सरने लगता है और जब हम बहुत जादा केला लेके आते हैं तो इतना सारा केला एक ही साथ में खाना possible नहीं है तो उस टाइम आप क्या क कीजिए इस तरीके से एक aluminum foil का टुकड़ा ले लीजिए इसके जगा आप news paper भी ले सकते हैं और केले का जड़ है ना root है उसको इस तरीके से aluminum foil होगा है news paper से आप cover कर दीजिए ऐसा करने से आप देखेंगे जो केला सडने लग रहा था वो सड़ेगा नहीं अराम से वो काफी द लग वीडियो बनाने वाली हूं बट ये भी monsoon में आपका बहुत ही काम आएगा अकसर देखा जाते हैं लाल मीड जो होता है ना मौनसुन के मौसम में बारिस के मौसम में वो खराब होने लगती उसमें फंगस आ जाती है तो उसको बचाने के लिए आप क्या कीजिए गैस जला के तावा या कड़ाई में इसको हलका सा रोष्ट कर लीजिए इसको ना जलाना है ना पकाना है इस जिसका ध्यान लेकिन अराम से हो जाएगा अगर आपके पास माइक्रोवेब है तो आप इस काम को माइक्रोवेब में भी कर सकते हैं इसली उसके बाद उसको ठंडा कर लीजिए ठंडा करने के बाद आप जिस कंटेनर में मसाला रखते हैं मिर्ची रखती हैं उसमें आप रख दीजिए मैं आप सबके साथ सेयर करूंगी इजीली सिल्वट्टा को कैसे हम घर वेठे इसको तेज कर सके इसको धार दिला सके जो ग्लास का चीजे होता है जो टूट जाती है उसको मैं फैंकती नहीं हूँ तो उसको मैं रख देती हूँ और जब भी मुझे सिल्वट्टा को धार दिलाना होता है तो इस चीजे में दिलाती हूँ आप आप लोग सोचेंगे कैसे पॉसिबल चलिए वीडियो को दियान से देखे तो इसके लिए आप ले लीजिए मोटा सा एक स्वापिंग बैग तो इस तरीके का अगर बैग हो तो बहुत अच्छा होगा और उसके बाद आप पहन लिजिए हैंड ग्लप्स तो मैंने यहाँ पर रवर का हैंड ग्लप्स पहन लिया है आपके पास अगर हैंड ग्लप्स नहीं है तो आप क्या कीजिए पॉली बैग भी हाथ में रैप कर सकते हैं तो इस तरीके से इस काम को आप सेप्टी ली करें ताकि आपको कोई नुकसान ना हो आपको चोट ना पहुँचे जितना भी हो यह कांच है ना इसलिए तो देखिए सबसे पहले ना मैंने सिल को भर लिया है इस बैग में कोई-कोई सिल बोलता है या कोई-कोई चौकी भी बोलता है जो आप बोले उसके बाद तूटी हुई जो गलास का चीजे था उनको भी मैंने भर लिया है उसके बाद जो बैक का मुह है ना उसको मैं अच्छी तरीके से बंद कर दूँगी तक कि कांच का टुकरा बाहर निकल के नहाप पाए तो इसलिए देखी बैक का जो मुह है ना उसको मैं अच्छी तरीके से बंद कर लिया है तक कि बट्टा की मदद से इसको धीरे धीरे हम पटकेंगे यानि कि जो कांच है ना उसको हम तोड़ेंगे और ये काम बहुत ही सेप्टी ली किया जा रहा है तो आप लोग बिल्कुल भी मत घबराना और इससे रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिलने वाला है तो थोड़ा सा ना मिडिल में में चेक करके देख रही हूँ और जो ग्लास का हार्ड वाला पार्ट है ना उसको मैं हटा दूँगी क्यूंकि ये तुटेगा नहीं तो इसलिए उसको मैंने हटा दिया तो फ्रेंस लगपक दो मिनिट तक कंटीन्यू मैंने इस तरीके से किया उसके बाद अभी खोलके देखेंगे तो ये ना बहुत अच्छे से महीन पाउडर जैसे बन जाएगा तो देखे इस तरीके से बन चुका है, अभी ना मैं क्या करूँगी इस बैक को इस तरीके से में उपन कर लूगी और सिल्वटा में जैसे हम लोग मसाला पीसते हैं उस तरीके से हम पीस लेंगे ये तरीका बहुत ही traditional तरीका है तो आप लोग देखे होंगे जो लोग सिलवटा को तेज करते हैं धार दिलाते हैं उनलोग पत्थर से इस तरीके से करते हैं तो पत्थर के जगा मैंने काच का यूज किया है तो same result आपको मिलेगा अब जरूर से try करना और believe me थोड़ा सा भी न दाल दिया है अभी इस बैक में डालके मैं इसको फैंक दूँगी और आप लोग देख सकते हैं थोड़ा सा भी काच निकल के बाहर नहीं आया है अभी जो है ना सिलवटा को दोनों को ही मैं अच्छी तरीके से धोलूंगी इसको पानी से पहले अच्छी से रगड के धोलें अब भीम जल और स्टील स्क्रबर से अच्छे से रगड रगड के फिरसे में धोलूंगी यानि की दो तीन पानी से अच्छी तरीके से अब सील और बटा दोनों को ही अच्छी तरीके से धोलीजिए ताकि कांच का जितने भी पावडर या टुक्रा जो भी रहे तो सलकों में अच्छी से वाइप कर लूँगी क्योंकि मुझे लग रहा है अगर कांच का टुक्रा या पावडर थोड़ी बहुत गिरा हुआ है तो वो भी अच्छी से क्लीन हो जाएगा तो ये स्पॉंज वाइप से बहुत अच्छा क्लीनिंग होता है सारा डट जो भी धूल मिट्टी रहता है स्पॉंज वाइप में मैकनेट जैसा चिपक जाता है सो फ्रेंज देखिए फाइनाली सिल्वट्टा को मैंने अच्छे से तेज कर लिया है इस तरीके से अगर सिल्वट्टा को आप धार दिलाएगे न तो बहुत अच्छे से ये सिल्वट्टा तेज हो जाएगा इस वीडियो के लिए एक लेक जरूर कर देना तो इसी के साथ आज का वीडियो में ही पेंट करती हूँ उम्मीद है आप सबको पसंद आया है अगर थोड़ा से भी पसंद आई लाइक कीजिए शेयर कीजिए चैनल पर नहीं होते सब्सक्राइब भी कर लिजिए तो मिलती हूँ नेक्स वीडियो में बाई फ्रेंस एंड थैंक्स पर वाचिंग